नोग्य पूछते हैं कि sixowałman को कैसे बढ़ आया Your six Whormon बढ़ाते है तो मैं अच्छ परफॉर्म गरूँगा मेरे में शिक्स हॉर्माइन का मैं ऐसे कंपलियंड लेके लोगा थे तो चलो आई यांज बात करेंगे पांच आदलों की जिस से आपका यह मेल उर इसक के बारे में आज बातिसर्ट करने वालों मेरा में आम चबेंशने माया इकैना吧 नहूं शेक्पारा में महींक्राली साने सेब टर करने आण इस्टिस्टिरोन मेल सिक्स हॉर्मून ये नॉर्मली इस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस से 25 नेनोमोल पर लिटर मिलेगा नॉर्मली यह दो में मेल्स में पुरुष में और मेल मंटरा से कल मंटरा से सकु Dr. नीनोमघ्रमट से की राथ है अब मेल मे रहता है तो ये अक्रली मेल पूरुषत्व के लिए पूरुषत्व के लिए मुजबूत करने के लिए बहुत ही कारगर होता है बहुत जरूरी है बहुत पावर्फुल है इसके साथ साथ परूश्तव के लिए मतलब एक पुरुश्टी आवाज मुटी होती है मूँचाना दाड़ी आना काखोर जांग में बाल होना इसके लिए भी ये मैल सिक्स हॉर्मोन कारनेबू जाती है तो 12 साल से लेके कम से कम 21 साल तक यह सब गुरूथ होना शुरू हो जाता है और बढ़ते रहता है आखिर हम देखते हैं कि भी उसके आवाग अभी मूटी हो गई लड़के का पूरुश बन गए क्योंकि अभी मेल सेक्स होर्मोन अच्छी मातरा में तैयर होना चालो हो गए यह तैयर कहा ज़ू नहीं रहा मेल शिजव मूट्हां ज़न Bah, नहीं रहा तो आव़ाच्छ पद्ली रहेंगी सुआ सट्रीय से आवाज tutti अबगे उसके डाड़ी मूझ सेक्षिल इच्छा कम रहेगी जैदि कम है तो शेक्ष में सका कम रूची रहेंगी उसके पेनिस कि साइस कम रहती है तो इसलिए मेल सेक्ष होर्मोन ज्यादा रहना आचा है जैसे जैसी उमर बढ़ते जाते है वैसे वैसा वह बढ़ता है तिल 18-20 साल तक बढ़ते रहता है के बाद में उसका सी क्रिशें कॉलता है इतले वरम तक कि य्चा कम हूगई 6 पावार कम है क मजने आ रहा है कि अभी टेस्टेस्टेस्टेरों जोह आ है वह अभी उसकी मात्रा कमोहना शुरू हो जाता है टेस्ट्रस्रों exhaust level घेल्दे हाट के लिए बह tão अच्छी है तो लेवल है, थोड़ी जाद है तो डियबेटीस होने के चैंसे कम हो जाता है तो इतने सारे फाइद है तेस्टोस्तेरान के लिए और बहुत ही फाइदेमन टेस्टोस्तेरान है और वो होना ज़रूरी है अधर्वाइस वह आदमी नहीं है, मतलब वह आदमी में नहीं घरना ही कि आधा के संट स्पर्मन हो रहा है उसकी शुक्रन थायर नहीं हो रहे हैं डिस्टॉसरोन लव भूत ही कम मंख़े प Natal ऐसको करने रहा हैं अथे कम प्रिवल्य दिए प्राबलम 被 बेना अशमकरने इसको भी futur दी ये आपका आड़ति रहेंगा इसमें आता है सबसे पहले बैलंस डायट फूड खाना जिसमें बैलंस डायट में आप फूट्स फल खाते हो सैलर खाते हो और उसके साथ साथ विटामिन डी जिंक और ओमेगा त्री फैट्टी असिड ये तीन चीजे बहुत ही जरूरी है टेस्टोस्तरोन मेंटेन लिए ओमेगा त्री फैट्टी एसिड आपको फिश में बहुत जादा मात्रा में मिलते हैं यदि आप विजिटेरियन है तो आपको काजू है बदाम है फिस्ता है फिर पंकीन सीड से इसमें भी काफी अच्छे ओमेगा त्री फैट्टी एस आपको मिल सकते हैं विटामिन विटामिन दी आप खाते हैं तो असमें फुर्स में बहुत जादा है सबसे ज़्यादा औरिंज मेम संत्रा प्रिश 수도 ड स्कूर्च डिक vendor चीज बटर पनीर इसमें बहुत जादा विटामिन टी रहता है कि सिराना जिंक एकूर्टी कि और जिंग श्यारेश पंकीन सिर्स वा यह वेटलिफ्टिंग जो है वो टेस्टो स्रॉन को बूस करता है वेटलिफ्टिंग एक्सराइज शोल्डर बेल्डिग एक्सराइज फिर उसमे नमबर दो है योगा योगा में अलग-अलग आसन मगर भुजंग आसन कोबरासन यह बहुत कारगर है और यह आप करते हैं उसम कुछ special products है जैसे extreme of capsule आहिरुदिक है और इसमें मकर्दवज अश्वगंदा सफेद मुसरी काली मुसरी कुछ बीज शतावरी गोकरू केशर बहुत सारे atoms इसमें है तो यह आप लेते हैं दो capsule सुभश शाम इदिया आप लेते हैं तो इसमें बहुत अच्छा फायदा testosterone level बढ़ाने में होता है नंबर चार जो है वह है नींद और stress नींद जो है वह 6-8 घंटी की नींद बहुत ही ज़रूरी है और कम से कम तान तनाओ लेना stress जो है वह steroid की मात्रा अपने वदिन में बहुत जादा बढ़ाता है नींद कम है तो steroid की मात्रा बढ़ जाती है और steroid बढ़ गया मतलब cortisol level बढ़ गया तो testosterone level कम हो जाती है तो नींद और stress मैनेज करना बहुत ही ज़रूरी है और वह दिया आप मैनेज करते है तो इफिनिटली आपको testosterone level बढ़ाने में फायदा होंगा नंबर पांच आपकी habits शराप बहुत लोग पिते रहते हैं कम बोलते रोज पिते नहीं हैं मगर ऐसा बोलते बोलते एक दिनार तो ले लेते है smoking यह जो है यह बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए बंद करना चाहिए त तो smoking मतलब टोबय को चू करना चुबाना smoke करना cigarette पीना यह शराप बहुत ही problematic है तो यह आपने बंद करना चाहिए आप यह पांच आदते यह आप ठीक कर लेते हैं बराबर से मतलब इसके उपर काम करते हैं तो डेफिनिटली आपकी testosterone लेए अच्छे रहेंगी आपका sexual health और एक आप अच्छा performer बेड़ के ऊपर रहेंगे यह वीडियो आपको अच्छा लगाते हैं तो लोगों को शेर करो मैं आपको फिर से एक लिए रिपीट कर रहा हूं नंबर एक है food items जिसमें zinc vitamin D और omega 3 fatty acid नंबर 2 exercise नंबर 3 iris supplement नंबर 4 निन और stress का कम करना और नंबर 5 खरा और टोबैको आपको अच्छे लगाते हैं लोगों को शेर करो सब्सक्राइब करो जैनल को लाइक करो टैंक यू वेरी मच कि अधिय।